हाई माई एंजल्स वेलकम बेक तो माई चैनल एंड थेंक यू सो मच फॉर वचिंग मी अगीन सो आज मैंने ये सॉफ्ट ग्लैम मेकप लुक क्रियेट किया है वेलेंटैन्स दे के लिए अफकोस वेलेंटैन्स दे बहुत नजदीक आचुकी है सो इस वज़े से मैंने ये वाला मेकप लुक क्रियेट किया है जिसे आप डे टाइम में भी आल्सो नाइट टाइम में भी क्रियेट करके जा सकते हो और अप लोग अगर इंटरेस्टेड हो हाव आई क्रियेट इस लुक देन प्लीस किप वाच माई वीडियो तिल दी एंड स्टाट कर रही हूँ यहाँ पे एनवाई बेक की स्किन फीडेंट सेरम से गाइज यह सेरम बहुत ही अच्छा है अगर आप लोग मेरी तरह नॉर्मल टो ड्राय स्किन के हो सो अभी से यह serum यूज़ करना स्टार्ट कर दो क्योंकि यह आपके skin को बहुत ही अच्छे से मॉश्राइज करने में हेल्प करती है इस serum के उपर अलग से मेरे चैनल पे एक review है आप लोग अगर interested हो देखना चाहते हो तो इसका video का link मैं नीचे description box पे mention कर दूँगी आप लोग जाके check कर सकते हो then मैंने यहाँ पे लिया है purple का true jewel primer primer जरूर यूज़ करना चाहिए यह आपके makeup को long lasting तो करता ही है उसके साथ साथ आपके pores को और fine lines को भी blur out करने में help करती है then मैंने off camera में अपने brows को fill कर लिया है मैंने use किया है music flor का gel liner shade number है brown उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है stay kurki का यह liquid concealer इससे मैं अपने eyebrows को थोड़ा सा clean कर लूँगी और साथी साथ अपने eyeshadow के लिए एक base भी create कर लूँगी so इसको मैंने apply कर लिया है अपने पूरे eyelid पे और एक flat concealer brush लेके इसको अच्छे से blend कर दूँगी so इससे क्या होगा जो मेरी eyeshadow है वो उसका जो color pigmentation है वो और भी अच्छे से pop करेगी और मेरी जो brows है अगर इस तरीके से concealer से clean करोगे तो आपके brows और भी जादा दिखने में sharp prominent लगेगी बिलकुल बहुत जादा define लगेगी so अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो इस तरीके से और अगर नहीं करना चाहते तो कोई भी problem नहीं मैं भी कभी कभी नहीं करती हूँ उसके बाद मैंने यहाँ पे concealer को एक बार और सेट कर रही हूँ beauty blender की help से then मैंने यहाँ पे लिया है Hillary Roda का यह eyeshadow palette इसमें से जो light orange color shade मैंने दिखाई है उसको लेके as a transition shade मैं अपने eye lid पे color को apply कर रही हूँ so मेरी जो अभी base है मतलब जो concealer मैंने apply किया है वो अभी उतना dry नहीं है क्योंकि मैंने इसको powder से set नहीं किया है तो यह थोड़ी सी अभी tacky है so इस वज़े से eyeshadow को मैं थोड़ा थोड़ा करके apply कर रही हूँ अगर आप जादा apply ले लोगे अपने brush पे तो एक जगे पर न eyeshadow patchy हो जाएगी और blending में problem आ सकती है then मैंने same palette में से जो dark maroon color का shade दिखाया है उसको pick करते हुए अपनी crease line को focus करते हुए मैं apply कर रही हूँ तो जो मेरा dress है आप देख सकते हो उसमें maroon color का है so इस वज़े से मैंने थोड़ा सा maroon color pick किया है और same color को मैं धीरे-धीरे इसको color को build कर रही हूँ बार बार लेके उसके बाद ये जो dark chocolate brown color का shade है इसको लेके मैं अपने crease line को एक बार फिर से थोड़ी सी build करूँगी ताकि जो crease line है वो और भी ज़्यादा dark दिखे so outer भी से start करते हुए मैं crease line के तरफ color को apply कर रही हूँ then मैंने लिया है stay quirky का same concealer इससे मैं करूँगी अपने eye lid को cut so थोड़ा सा half cut crease मैं कर रही हूँ एक flat brush लेके मैं इस तरीके से अपने eye lid को cut कर रही हूँ so जब भी आप eye makeup करो तो थोड़ा सा time लेके जरूर करना मैं अपनी हर video पर यह बोलती हूँ light pink color और orange का mixture है यह color दिखाया है मैंने इसको लेके मैं एक flat brush की help से concealer के ऊपर color को place कर रही हूँ then मैंने जो crease line पे पहली वाली maroon shade apply किया था इसको लेके सिर्फ मैं अपने outer भी पे color को place कर रही हूँ अच्छे से blend करना बहुत जरूरी है then मैंने लिया है एक flat brush और एक black eye shadow लेके आप किसी भी eye shadow palette में से black shadow यूज कर सकते हूँ लेके अपने lash line के करीब करीब मैं color को apply कर रही हूँ और साथी साथ मैं smudge भी करती जाओंगी ताकि एक prominent liner की तरह ना लगे थोड़ा सा you know smudgy सा effect आए इस वज़े से मेरी eye makeup complete हो चुकी है उसके बाद मैंने इहां पे लिया है लेक में 9 to 5 का ये foundation जो shade number सब कुछ वगेरा है वो नीचे में description box पे mention कर दूंगी आप लोग जाके चेक कर सकते हैं इसको मैं apply कर रही हूँ एक damp beauty blender की help से इसको मैं अपने पूरे face पे and neck पे apply कर लूंगी तो neck पे apply करना बहुत जादा important है otherwise आपके face और neck दिपने में अलग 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 लगती है foundation अच्छे से blend हो जाने के बाद मैंने लिया है stay quirky का यह concealer so guys यह concealer मैंने अपने पिछली वीडियो पे जहांपे मैंने purple haul video की थी वहांपे मैंने आप लोगों के साथ share किया था so यह concealer मैं अज first time use कर रही हूँ तो यह concealer अगर मैं कहों आप लोग पूछोगे किस तरीके से work करता है so guys यह बहुत easily blend हो जाती है इसका texture बहुत ही जादा creamy है और coverage अगर इसकी पूछो तो यह light to medium coverage मुझे लगी और you know मेरे under eye पे यह बहुत अच्छे से set हो गई थी बिल्कुल भी crease नहीं हो रही थी तो इस concealer की यह बात मुझे बहुत ही जादा अच्छी लगी उसके बाद मैं concealer को और अपने foundation को set कर लूँगी यहाँ पर मैंने लिया है lacmica यह loose powder again मैं shade number नीचे description box पर mention कर दूँगी तो इससे मैं पहले सबसे पहले अपने under eye को set कर रही हूँ क्योंकि you know under eye में बहुत जल्दी crease आ जाती है तो वो crease ना इस बज़े से अच्छे से मैं under eye को set कर लेती हूँ सबसे पहले and then जहाँ जहाँ मैंने concealer apply किया है like bridge of my nose, forehead, मेरी जो smile line area है chin, cupids, वो सब जगे पे मैं powder को apply कर रही हूँ so यह loose powder काफी अच्छा है guys बहुत ही ज़्यादा light weight है बहुत ज़्यादा fine powder है और reasonable price में है so जो लोग beginners है makeup में उन लोगों के लिए highly suggest है आप लोग अगर beginner हो, ने-ने makeup सिख रहे हो तो यह powder बहुत ही अच्छा है so 30 seconds के लिए मैंने इसको अपने face पे bake करने के लिए रखा था अब मैं powder को एक sloppy powder brush से पूरा dust out मैंने कर लिया है and मैंने लिया है यहाँ पे Maybelline का यह 3-in-1 palette इसमें से जो bronzer color है उसको लेके मैं कर रही हूँ अपने face को थोड़ी सी bronzing इससे अभी जो मेरा face बिलकुल pale सा दिख रहा है वो नहीं दिखेगा एक definition थोड़ी सी sun-kissed look आ जाएगी मेरे face पे also मेरा जो face है वो थोड़ी सी chiseled दिखेगी forehead पे भी कर रही हूँ क्योंकि मेरी जो forehead है आप देख सकते हूँ बहुत ज़ादा बड़ा है तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से contouring बोलो या bronzing बोलो मैं करती हूँ then same palette में से ये blush or shade लेके मैं अपने apples of my cheeks पे apply कर रही हूँ ये blush मुझे बहुत ही ज़ादा पसंद है क्योंकि इसके अंदर थोड़ी सी shimmer blush है ये actually so इसके वज़े से ये highlighter का भी काम कर जाता है दिख सकते हूँ इसको apply करने के बाद मेरे cheeks कितनी glow कर रहे है then same bronzing shade को pick करते हूए मैं कर रही हूँ अपने nose को contouring हमेशा करती हूँ अपने सारी video पे करती हूँ क्योंकि मुझे मेरी nose को contour करना बहुत पसंद है इससे बहुत ही जादा sharp define दिखती है और यहाँ पे मैं अपने double chin को height करने के लिए यहाँ थोड़ी सी अपने jawline पे भी apply कर र क्रीज लाइन पे पहली वाली maroon color apply की थी ना उस color को apply कर रही हूँ और एक fluffy blending brush लेके अच्छे से color को blend कर रही हूँ अपने पूरे makeup को set करने के लिए यहाँ पे मैं apply कर रही हूँ blue heaven का यह setting spray यह मेरी makeup को बहुत अच्छे से सेट कर देगी और आपके makeup को एक dwee सा finish भी देती है then highlighting के लिए मैंने यहाँ पर लिया है wet and wild का highlighter shade number है इसका blossom glow so यह थोड़ी सी pinkish kind of highlighter है तो इसको मैं apply कर रही हूँ अपने face के highest point पे जहाँ-जहां मैं हमेशा करती हूँ cheekbones, nose, forehead, cupid's bow, chin हर जगे पर कर लोंगी बहुत ही subtle सा highlighter है मुझे बहुत ही जादा पसंद है इसके अंदर बिल्कुल भी chunky glitter particles नहीं है बहुत ही mild है so same highlighter से मैं कर रही हूँ अपने brow bone को और अपने eyes के inner corners को भी highlight उसके बाद मैंने यहां पे लिया है blue heaven का यह mascara so guys यह mascara waterproof नहीं है लेकिन आपके lashes को थोड़ा बहुत you know क्या बोलू यह volume भी नहीं देता और अच्छे से curl भी नहीं करता बस फिर भी मैं इसको मैंने purchase किया है इसको apply भी कर रही हूँ अच्छा भी लग रहा है मतलब की daily wear के लिए अच्छा है so अपने upper lashes को और अपने lower lashes को इससे coat कर लिया है then यहां पर मैंने लिया है purple का यह matte lipstick and here is my final look guys कैसी लगी मेरी याज की makeup look मुझे जरूर कमेंट करके बताएगा वीडियो पसंद आई तो वीडियो पर like कर देना comment कर देना मेरे चैनल पर अगर आप ने हूँ तो make sure मेरे चैनल को subscribe कर देना तो चलिया अप लोगों से मैं मिलती हूँ मेरी next वीडियो में तब